सो हेलो Namaskar dosto, मैं हूं मनोज पटेल। हमारी YouTube channel MDM tech vision में फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज का वीडियो का टॉपिक है, यहाँ पे कोई भी आपके पास सर्किट होती है, जो पावर सप्लाई सर्किट होती है, एम्पलीफायर सर्किट होती है, कुछ भी सर्किट में capacitor जहाँ से लगा हुआ वहाँ पे इसका फॉल्ट कैसे होता है, वो कैसे दिखने में होता है, जैसे फिजिकली आप कैसे चेक कर सकते हो और multimeter से आप कैसे इसको चेक करें, वही इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो हमारी वीडियो पे आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और पास वाले बेल आइकन क्लिक करना मत भूलिए, क्योंकि ऐसे Technology के related वीडियो आपको मिलती रहे। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे ये पावर सप्लाई हमारे पास है, ये भी पावर सप्लाई है। पावर सप्लाई हो, एम्पलीफायर, कोई भी सर्किट में जहाँ पे capacitor लगा होगा वो फिजिकली आप कैसे चेक कर सकते हो, और capacitor फिजिकली चेक करने के बाद आप multimeter से भी कैसे चेक करें, इसके बारे में आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों सपोज लो हमारे पास कोई भी एक पावर सप्लाई है, ये पावर सप्लाई, ये पावर सप्लाई में capacitor कहाँ कहाँ पे लगा है देख सकते हो। ये हमारा capacitor है, देख सकते हो ये हमारा capacitor है। जैसे बड़ा वाला भी capacitor है, ये भी हमारा capacitor है। तो आप देख सकते हो, मैं वीडियो को फोकस करता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी तरह से आपको दिखने के लिए। और फिजिकली में क्या प्रॉब्लम होता है, पहले आप कहीं भी रिपेयरिंग कर रहे हो कोई भी सर्किट को और नहीं इलेक्ट्रॉनिक सर्किट, वहाँ पे वहाँ पे आप पहले फिजिकली capacitor चेक कर कैसे करें, कैसे पता करें इसका फॉल्ट क्या है। तो आप यहाँ पे ये ये छोटा बड़ा सब capacitor है, वो वैल्यू और माइक्रोफैराड के हिसाब से capacitor होता है। और आपको कितना वोल्ट का capacitor लगा हुआ है वो भी आपको पता है। सभी जगह आपको ऐसे एक capacitor आप सभी जगह लगा होगा, देख सकते हो। तो इसकी वैल्यू मैं आपको यहाँ से बताता हूँ, ये टेन माइक्रोफैराड capacitor आप देख सकते हो, टेन माइक्रोफैराड चार सौ पचास वोल्ट, ये चार सौ पचास वोल्ट तक एक capacitor हमारा आउटपुट में लगा होगा। इसका प्लस माइनस लिख लेना, five ten percent plus minus लेना है। तो चार सौ पचास वोल्ट तक capacitor हम यहाँ पे आउटपुट में आप लगा सकते हो। और यहाँ पे टेन माइक्रोफैराड, तो टेन माइक्रो सेकंड यहाँ पे माइक्रो माइक्रो इसको म्याऊ भी बोल सकते हो। जैसे यहाँ पे टेन माइक्रोफैराड capacitor है तो ये टेन वोल्ट नहीं है, ये वोल्टेज नीचे वाला भाई चार सौ पचास वोल्ट है, ये टेन माइक्रोफैराड जो इसका चार्जिंग टाइम है, जैसे चार्ज capacitor चार्ज और डिस्चार्ज का काम करता है। और प्योर डीसी करने के लिए capacitor का यूज़ होता है, जहाँ से आप फिल्टरिंग इसको भी बोल सकते हो।
तो दोस्तों ये capacitor और फिल्टरिंग में भी capacitor लगता है। जैसे यहाँ पे इनपुट वोल्टेज जहाँ पे आ रहा है तो थर्टी वोल्ट, तो रेक्टिफायर में भी आप यहाँ पे इनपुट वोल्टेज आने से ये capacitor लगता है। तो इनपुट में ये capacitor लगा, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। ये कितना वोल्ट का वैल्यू इसकी क्या है वही पहले हम पढ़ेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हो, मैं फोकस करता हूँ आपको दिखाने के लिए। 400 वोल्ट 10 माइक्रोफैराड है, 10 माइक्रोफैराड है, 400 वोल्ट है। मैं फोकस करता हूँ अच्छी तरह से आपको दिखाने के लिए। 400 वोल्ट का ये capacitor है। तो यही capacitor 400 वोल्ट तक ये हमारा यहाँ पे आउटपुट, आप इनपुट यहाँ पे आउटपुट में जहाँ पे capacitor रेक्टिफायर से वोल्टेज बढ़ जाता है, यहाँ पे तो थर्टी वोल्ट आता है। इसके बाद यहाँ capacitor आता है, capacitor जो रेक्टिफायर से वोल्टेज तीन सौ साढ़े तीन सौ वोल्ट का होता है, इसलिए capacitor ज़्यादा वोल्ट का वैल्यू का हमने लगाया है। इसी तरह अलग अलग जहाँ पे ये छोटा वाला capacitor, ये छोटा वाला capacitor, ये capacitor का कितने वैल्यू का वो देखेंगे, ये ten sixty eight microfarad ten volt का है, sixty eight microfarad ten volt है। अब देख सकते हो capacitor सिक्सटी एट माइक्रोफैराड है, ten sixty eight microfarad ten volt है। ये वन थाउजेंड माइक्रोफैराड है, सोल टेन वोल्ट है। तो यहाँ पे टेन वोल्ट का क्यों लगा, आउटपुट में जो भी यहाँ ट्रांसफार्मर से जो इनपुट से आपको आउटपुट मिल रहा है वहाँ पे capacitor का वोल्टेज टेन वोल्ट से कम ही होगा, ज़्यादा वोल्टेज नहीं होगा। इसके बाद यहाँ पे दूसरा capacitor मैं बता देता हूँ, ये पचास वोल्ट का है। तो ये पचास वोल्ट का capacitor मतलब होता है यहाँ पे पचास वोल्ट से कम वोल्टेज आता है, और यहाँ पे टेन वोल्ट का तो टेन वोल्ट से कम वोल्टेज आता है। इसी तरह अलग अलग वैल्यू का कैप यहाँ पे ट्वेंटी फाइव वोल्ट का लगा हुआ है, तो ये ट्वेंटी फाइव वोल्ट का यहाँ पे बारह वोल्ट जैसे आता होगा, तो यहाँ पे ट्वेंटी फाइव वोल्ट का capacitor लगा होगा। आप देख सकते हो अच्छी तरह से मैं फोकस करता हूँ आपको दिखाने के लिए, तो आपको पता चल गया होगा वोल्टेज कितना वोल्टेज आता है, इससे ज़्यादा वोल्टेज का capacitor आप मार्केट में से खरीद करके आप लगा सकते हो। और इसके बाद हम देखेंगे आज का जो टॉपिक है इसके बारे में थोड़ा डिस्कस करेंगे। पहले मैंने नॉर्मली जो बेसिक है, बेसिक कंसेप्ट मैंने आपको बता दिया। तो यहाँ पे देख सकते हो ये capacitor है। तो फिजिकली जब सर्किट में लगी होगी तो आपको सर्किट में कुछ फॉल्ट होगा, जैसे पावर सप्लाई का इश्यू होगा, या आउटपुट में कोई भी सेंसर लग सकता है, एलईडी टीवी लग सकता है। जैसे एलईडी टीवी में एक capacitor लगा होगा तो एलईडी कभी ब्लिंक हो जाती है, कुछ कुछ नया नया प्रॉब्लम जनरेट होते हैं। तो आज का वीडियो देखेंगे कि यहाँ पे जो capacitor, ये capacitor है और मैं दूसरा ये capacitor यहाँ पे आपके सामने इसके साथ में रख देता हूँ। तो इस capacitor और इस capacitor जो सर्किट में लगे हुए इसमें क्या डिफरेंट है, तो देख सकते हो। ये पूरा ना पहले मेरे एलईडी टीवी थी, वहाँ पे ये सभी capacitor ख़राब हो चुका था, तो इसको निकाल के दूसरा नया capacitor डाल के मैंने एलईडी टीवी रिपेयर कर दी है। मेरी वीडियो के में जाके आप देख सकते हो जी, मेरे चैनल के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक, इसके लिंक दे दूंगा और चैनल पे आप मिल जाएंगे। इससे पूरा capacitor खराब होने से हमारा बार वोल्ट फ्लक्चुएशन होने से हमारे जब एलईडी ऑन करते थे एलईडी टीवी, तब इसका क्या हुआ, स्क्रीन का प्रॉब्लम हुआ, क्योंकि वोल्टेज प्लस माइनस होते थे। तो आप देख सकते हो ये capacitor फूला हुआ है, देख सकते हो ये capacitor और ये डिफरेंट है, ये फूला हुआ भाग नहीं, जो ऊपर वाला जो ढक्कन वाला है, ढक्कन से ऊपर वाला जो फूला हुआ है एक भी नहीं capacitor, ये पूरा capacitor फूला हुआ वाला भाग है। मैं आपको फोकस करता हूँ आपको दिखाने के लिए, देख सकते हो ये capacitor सब भी capacitor फूला गया है ऊपर से, देख सकते हो ये पूरा सभी capacitor मैंने इसलिए रखा है कि आपको दिखाने के लिए। ये पूरा capacitor फूला हुआ है और अच्छा वाला capacitor मैं बता देता हूँ, देख सकते हो इसके साथ में रख के इस दोनों को, ये ब्लैक वाला capacitor हमारा ये सही है। तो ये फूला हुआ भाग देख लीजिए, जो खराब वाला capacitor है ये खराब वाला capacitor और सही वाला के जो ऊपर का जो भाग है वो कुछ भी उपसा हुआ भाग नहीं, ये पूरा उपसा हुआ भाग है। इसका मतलब इसमें जो फिल्टरिंग होगा, जो सप्लाई जाएगा, सप्लाई का जो वोल्टेज जाएगा वो फिल्टरिंग अच्छी तरह से नहीं होगा और क्या इसका जो चार्जिंग टाइम भी चेंज हो जाएगा, इसलिए आपको ये प्रॉब्लम हो सकता है। सभी वोल्टेज में फ्लक्चुएशन है। सभी capacitor मैंने एलसीडी कुछ भी capacitor आप देख लो, पूरा capacitor, ये पूरा capacitor पूरा ख़राब हो चुका है capacitor. और ये हमारा सही वाला capacitor जैसे ब्लैक वाला है तो पूरा उपस गया, इसके हिसाब से प्रॉब्लम होता था। तो आप भी घर पे भी जब भी रिपेयर कर रहे हैं तो फिजिकली देखना है तो पहले क्या देख लीजिए, ये सब देख लीजिए, ऊपर वाला जो भाग है वो उपस गए होने से ये प्रॉब्लम हो सकता है दोस्तों। लेकिन मैं आपको ज़्यादा टाइम नहीं ले लेके हुए मैं आपको पूरी बेसिक डिटेल बताने वाला हूँ। कहीं भी आप रिपेयरिंग कर रहे हैं तो पहले बेसिक आपको कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए। तो आपको पता चल गया होगा, इसलिए बड़ा वाला capacitor पे इसको भी उपसा गया होगा तो ये ख़राब हो जाए, लेकिन ये capacitor ऊपर वाला जो ढक्कन है ऊपर नहीं गया, इसलिए ये capacitor हमारा सही है। ये capacitor भी आप देख लेते हैं, ठीक है, दोनों capacitor हमारा सही capacitor है। और ये इसमें से एक capacitor मैं लेता हूँ, ये भी ले ले साथ में ले लेता हूँ, तो देख लीजिए तीन में से ये ऊपर वाला भाग चुका है, तो ये capacitor हमारा ख़राब capacitor है। आप देख सकते हो, ध्यान से देखिए, इसमें आपको कुछ पता नहीं चला है तो मेरे चैनल पे नीचे का छोटा सा कमेंट कर दीजिए, इसका रिप्लाई भी मैं आपको दे दूंगा। तो इसी तरह आप देख सकते हो ये capacitor हमारा सही capacitor कौन सा है, ख़राब कैसे, फिजिकली कैसे हम चेक करें, इस वीडियो में आपको बताया हूँ। ये हर जगह यूज होता है दोस्तों, जो भी टेक्नीशियन लोग हो ये मेरा वीडियो देख ले तो इसको अच्छी तरह से ध्यान रखना। और आपको ऐसी मेरे वीडियो के लिंक अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए, इसको भी पता चले कि capacitor कैसे चेक करते हैं। दोस्तों छोटा वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और पास वाले बेल आइकन पर क्लिक करना मत भूलिए। तो मिलते हैं ऐसे ही नए वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।